नमस्कार मैं हूं डॉक्टर नितेश राज आज हम बात करेंगे IBS के बारे में IBS जिसका मतलब है Irritable Bowel Syndrome के बारे में इस वीडियो में हम आपको IBS की पूरी जाकारी देंगे और हमारा खास फोकस होगा इसके treatment के उपर तो चलिए शुरुवात करें जैसा कि नाम जो है IBS Irritable Bowel Syndrome इस पिसली ये Large Intestine की बीमारी है ओभर और GIT में हो सकता है Small में भी हो सकता है बट मेंली जो है ये Large Intestine की बीमारी है और यहां कहीं ने कहीं जो है आपका Bowel या Large Gut जो बोलते हैं या Large Intestine वो कहीं ने कहीं Irritation हो रहा है Irritate हो रहा है अब यह देखा गया है कि ये IBS की बीमारी बहुत ही Common है 5 से लेके 20% तक ये Commonly पाया जाता है Females में ये ज़्यादा होता है Males के बनिश्पर तो इस Case में कैसे हम Diagnose करेंगे कि कि किसी को IBS है तो क्या-क्या Symptoms देखने को मिलते हैं Symptoms अगर हम आपको समझाने के लिए बोले तो 4 Symptoms याद रखिएगा A, B, C, D A for हो गया Abdominal Pate पेट में दर्द होगा Especially जो है Lower Abdominal में बोलते हैं बट ये हो सकता है कि Diffuse भी हो सकता है 4 तरफ हो सकता है B for Bloating Bloating मतलब की पेट पुरा फुला हुआ है Gas भरा हुआ है C for Constipation हो सकता है D for Diaryia हो सकता है अब देखिए कि एक Rome Criteria होता है Rome for Criteria अब क्या है कि इस Criteria ने बताया है कि अगर क्या-क्या चीज़े आपको मिलेंगी तो आप बताएंगे कि इस patient को IBS है Confirm आप बता देंगे तो इसमें दिया गया है कि अगर तीन महीने में तीन महीने की बात हो रही है तीन महीने में अगर हर सप्ता किसी देख्ती को पेट में दर्द हो रहा है रेकर एट बार बार हर सप्ता में कम से कम एक बार पेट में दर्द हो रहा है और दर्द के साथ साथ जो है जब दर्द होता है तो हो सकता है उसको लैट्रिंग जाना पड़े लैट्रिंग करने के बाद दर्द में कुछ आराम मिल जा रहा है इस tool की जो frequency है जो वो lettering जितनी बार करता था वो frequency बढ़ गई है जो है या change हो गई है या ज्यादा या कम ज्यादा होगा तो diarrhea बोलेंगे कम होगा तो constipation के तरफ जाएगा तो या तो इस tool की frequency में बदलाव आया है या तो इस tool की consistency में पहले जैसे माली जे normal होता था अब पानी के जैसा हो रहा है या hard हो रहा है तो या तो इस tool की frequency कितनी बार वो frequency जा रहा है उसमें बदलाव आया changes या तो इस tool का जो consistency है उसमें बदलाव आया और पेट दर्द तीन मह में तक तब हम इसको बोलते हैं और खासकर ये दल अगर लैटरिंग जाने के बाद डिफिकेशन के बाद कुछ हद तक इंप्रूब हो रहा है या नहीं भी हो सकता है तो इस कंडिशन को ये क्राइटेरिया मिट करता है रूम फोर क्राइटेरिया तो आप इसको देखेंगे मै तो आप देखिए कि Irritable Bowel Syndrome में जो मैंने बताया मेल सिम्टम्स यह है पेट में खाना जो है नहीं पचना या बार-बार लैटरिंग होना या कॉंस्टिपेशन होना पेट में गैस होना क्रैंप होना दर्द होना ये सब चीजे जेनरलाइज आपको सिम्टम्स मिलते हैं बावल लग रहा है पूरा क्लियर नहीं हो पा रहा है तो ये सब जो है एक बहुत सारे जो है वराइटी जो देखने को मिलते हैं लेकिन मेली हम बोलेंगे कि चार तरह का जो है आईबीस होता है आईबीस इरिटेवल बावल सिंड्रोम जो है सी सी वहराइटी मतलब अब हम आपको बताएंगे कि कारण क्या है आईबीस का इरिटेवल बावल सिंड्रोम का कारण क्या है देखिए ऐस सच बहुत डेफिनिट कुछ कारण तो नहीं है बच कुछ हाइपोथेसिस कुछ जो है बताया गया है चीजे कि ये हो सकता है जिसमें 4-5 चीजे है मैं आप को बताऊंगा सबसे पहले बोला जाता है कि Altered GI motility मतलब जो भी हम खाना खाते हैं तो हमारा Gastrointestinal tract है पूरा यहां सिले के नीचे तक जो है तो Gastrointestinal tract में जो मुवमेंट होता है खाना का पे S.T.E.L.C. मुवमेंट के चलते खाना नीचे की और प्रोपेल होता है और Lating से निकलता है तो उसकी motility अगर altered हो जाए मतलब बीना खाना के भी हो सकता है कि वो एक बार कभी जो है spasm हो जाए या जैसे ही खाना गया बहुत ज्यादा spasm हो गया तो उस conditions में आपको तुरंत दर्द हो सकता है और दर्द के साथ-साथ अर्द्स टू डिफिकेट हो सकता है तो एक hypothesis अब ये क्यों हुआ altered nobody knows किसी को नहीं पता कि ये क्यों आप ही में जो है ये motility जो है गड़ की motility अल्टर क्यों हुई ये कोई नहीं बता सकता है इसमें जो viscera होते हैं जो हमारे intestine आतों के अंदर जो नर्व का जो प्लेक्सस है मान और मली जो किसी को दर्द नहीं हो रहा है पेट में तो वो इतना ज्यादा sensitive है कि फिर उसके चलते हैं आपको पेट में दर्द होनी लगता है जिसको हम बोलते हैं कि viscera जो होता है पेट के अंदर का जो और उर्गन उसको viscera बोलते है visceral hypersensitivity होता है एक और hypothesis दिया गया है कि genetic factors है, genes से related है, हो सकता है कि उनके family में किसी नकिसी members को होता है इसलिए जो है उनको भी ये genes के थूप πάश out हुआ है तो उनको भी ये problem हो रहा है एक और कारण है कि जो गट में जो flora होते हैं जो हम बोलते हैं कि माइक्रो flora जो bacteria होते हैं यूजफुल bacteria होते हैं और कुछ bad bacteria होते हैं तो हो सकता है कि bad bacteria का number बहुत ज़ादा बढ़ गया है और useful का काफी कम हो गया है उसके चलते भी जो है डायरिया वाली variety IBS देखने को मिलती है और एक सबसे important है कि gut brain axis जो होता है देखिए हमारा जो भी हम खाना खा रहे हैं और उसकी जो movement होती है normal खाने की movement जो normal time आप देखिया है कि आपको अर्थ टूडिफिकेट मतलब लैट्रिंग पास्ट करने की टेंडेंसी आ जाती है इक मिल्स कि suddenly जो है stress से anxiety और brain से related है यह gut brain axis भी इसमें एक बहुत बड़ा role अदा करता है तो यह मैंने चार-पांच चीजे बताएं इनको आप ध्यान दे कि EC के कारण जो है IBS होता अब IBS को diagnose करने के लिए usually कोई भी test हम लोग नहीं कराते हैं मैंने आपको already बताया है कि room 4 criteria में अगर वो fulfill करते हैं तो फिर हम बोलते हैं कि इनको IBS है test हम तभी कराते हैं test बोलते हैं कि exclusion का test है कि कहीं कुछ और तो नहीं है उसको हम पता करने के लिए test करते हैं इसके लिए कुछ red flag sign है कि अगर patient का हम देख रहे हैं कि weight loss बहुत जादा हो रहा है भूख ही नहीं लग रहा है lettings से blood आ रहा है severe pain दर्द हो रहा है family में किशी को ulcerative colitis है या colon का cancer है Crohn's disease है joints में भी inflammation है joints का भी problem है fever बार बार आता है तो ये सब कुछ red flag signs है जो मैंने यहां दिये हैं अगर ये चीजे हैं और आपको साथ में मान लीजे IBS का features mimic कर रहा है diarrhea है constipation है तो आप ये सब चीजों को confirm करने कहीं कुछ खराब chronic बीमारी तो नहीं है जैसे कि inflammatory bowel disease इसको हम rule out करने के लिए फिर test कराया जाता है उसमें बहुत सारा blood test भी colonoscopy भी ये सब किया जाता है but as such IBS के लिए हम लोग test नहीं कराते हैं यहीं पे एक और चीज़ कि अगर IBS है और IBD है देखिया इसमें बहुत लोग पुछते हैं IBS irritable bowel syndrome usually हम कोई भी test नहीं कराते हैं अगर test होता भी है तो rule out करने के लिए कि कहीं IBD तो नहीं है क्यूंकि IBD खराब है एक तरह से बोले तो थोड़ा इससे ज़्यादा खदरनाख है तो यह इसमें क्या है कि IBD में possibilities आपका रहता है कि वो chances of malignancy या cancerous chances रहता है but IBS जो है usually benign है इसमें कुछ भी वैसा problem नहीं होता अगर suppose IBS को rule out करने के लिए अगर हम कोई test करते हैं और आप देखिएगा कि अगर IBS है और colonoscopy हुआ है कुछ भी हुआ है उनका mucosa में ना inflammation आएगा ना damage आएगा लेकिन अगर IBD रहेगा तो उनके mucosa का जो अंदर है लेयर के अंदर आप देखिएगा damage भी रहेगा और आप देखेंगे अब हम आते हैं सबसे main topic that is की IBS का treatment क्या है देखिए IBS का treatment जो है स्टार्ट होता है कुछ healthy lifestyle से और lifestyle modifications जैसे कि आपको regular meditation ध्यान करना होगा आपको मालू है कि गट brain axis involved है अगर माथा शांत रहेगा तब ही जाके आपका गट भी ठीक रहेगा तो हम बोलते हैं प्राणयाम है, meditations है, regular exercise के लिए बोलते हैं exercise करने से GI motility रहती है, नॉर्मल तरीके से काम करती है और कुछ dietary modifications है, especially हम FODMAP diet की बात करते हैं हर जगा आप देखेंगे FODMAP, FODMAP ऐसा diet होता है, FODMAP diet आपको कम लेना है क्योंकि FODMAP diet जो होता है, FODMAP जो नाम से आप देख रहे हैं, कि fermentable, oligo, disecrets और polyanols से सब रहते हैं तो ये सब ऐसे carbohydrates हैं, जिसको खाने से आपको बहुत ज़्यादा bloating और ये IBS की समस्यान जो है, काफी बढ़ लाती है इसके अंदर सबसे importantly अगर मैं कुछ नाम बताओं, तो जैसे कि milk और milk products हो गया, जितने भी दाल होते हैं, beans होते हैं, तो ये सब चीजे हम बोलते हैं, खासकर लहसुन और प्याज, देखिए हमारे पुर्वज नहीं खाते थे तो हो सकता है कि it might be related to the link to this, कि लहसुन और प्याज सबसे ज़्यादा notorious है IBS के लिए, और मैंने बताया दाल हो गया, fruits में कुछ हो गया, जिसमें sorbitol होता है, जैसे apple हो गया, नासपाती हो गया, और मैंने बताया dairy products हो गया, और कुछ सबजिया हो गया, जैसे कि cabbage है, cauliflower है, asparagus ह तो ये सब जो है मैंने दिया है, कुछ food map that ये आपको low करके रखना है, तो dietary restrictions कर लीजिए, exercise कीजिए, meditation, pranayam ये कीजिए, बहुत बार जो है, psychotherapy भी करवाते हैं, क्योंकि देखिए, patient जो है बार बार, किसी को अगर दिन में 4 बार, 5 बार, 6 बार अगर जाना पड़े, जो है इस case में हम बोलेंगे कि आप pranayam और ये सब करें, और mind को cool रखें, और हो शकता है कुछ medicines भी हैशा हम दिया जाएगा, जिससे आपके brain के कुछ काम करें, तो अब हम directly बात करते हैं, कि medicines इसमें क्या-क्या दिया जाता है, medicines जो है, जिस variety का आपको IBS है, उसके हिसाब से दिय जाएगा, सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि pain के बारे में, देखिए pain मैंने बोला कि spasmodic pain होता है patients को, और spasmodic pain के लिए हमारे पास सबसे अच्छा natural option है, वो है peppermint oil, peppermint oil जो है आप देखे होंगे, ये पुदीन हारा जो होता है, ये भी इसमें भी peppermint oil है, और main जो इसक अब peppermint में भी देखेगा, एक peppermint होता है, एक spearmint होता है, हम यहाँ पे peppermint की बात कर रहे हैं, जिसमें 90% menthol होता है, तो एक तो ये दिया जा सकता है, बहुत सारे कंपनिया अलग-अलग नामों से भी आती है, जिसके कोल मिंट आती है, पे पीभा करके आती है, पीनोबा IVS करके आती है, तो ये दवाया दिन में दो बार करके हम देते हैं, तो इसे गैस भी कम बनता है, फ्लैकुलेंश जो है, या गैस बना तो पास हो जाता है, और क्रैम्पिंग कम होता है, ये एंठन जो है, स्पाजम कम होता है, तो ये नेचुरल तरीका है, और लोगों को बाफी ज्यादा लोगों में प्रिचलित है, और पहले से हमी हम लोग ये यूज करते आ रहे हैं, तो ये एक डेफिनिटिव IVS में प्रूबें एक मेडिसिन्स है, दूसरा अगर हम बात करते हैं, एंटी स्पाजमोडिक जो हमारे अलोपैथी मेडिसिन्स में, तो एंटी स् दवाइयां आप दे सकते हैं, ये सब जो है कैलसिम चैनल ब्लॉक करके किसी तरह से स्पाजम को उसके जो शड़िल जो मरोड हो रहा था या स्पाजम इसको रोकता है, तो ये दवाइयां डाइसाइकलोमीन, जैसे कि आप जैसे इसमें साइकलोपैम आता है, और हायोशीन मे दिया सकता है, या बहुत बार जो है, बहुत बार ये एंटी कोलिनर्जिक, एंटी स्पाजमोडिक कॉंबिनेशन में आते हैं, इसमें दो-दो एंटी स्पाजमोडिक मिला रहता है, और थोड़ा सा लो डोज में एक ब्रेन के लिए हलका शनीन्द का या एंग्जाइटी कम करनी की दवा मिली रहती है, बहुत कॉमनली आप देखेंगे, I think के नॉर्मैक्षी नेक ऐसी दवा है, जिसमें एक जो है क्लोड आईजी बॉक्षाइट और दो जो है एंटी स्पाजमोडिक है, तो ये भी दिया जाता है, मूड पे भी काम किया, थोड़ा ब्रेन को भी तो हमको डायरिया वाला पूरा ट्वीट्मेंट करना पड़ेगा, अब डायरिया आपको मालूम है कि मेंली जो है ये डायरिया कोई infection से नहीं है, एक तो infection से है, मैंने बताया है कि जो गट में बहुत ज़्यादा bad bacteria होते हैं, बट मेंली अगर हम बात करें कि ऐसा IBS का डायर तो उसके लिए हमारे पास सभसे बेस्ट अल्टरनेटिव है Loperamide हम लोग देते हैं, Loperamide जो है Lopamide या Imodium नाम से आता है, दो मिली ग्राम का आता है, 2 मिली ग्राम बिन में 2 से 3 बार तक हम लोग इसको चलाते हैं, अब Loperamide अगरा हम बोलेंगे तो हम ये भी बोल सकते है नाम से आता है कि दाइफ रonnaोसिलेट संपर के सी अड़ा के लिए मिनिमाइज चरने के लिए उसका ननशा न लग जाए लट न लग जाए ट्रो पीन देते हैं तो आप लो मोटिल भी दिया जा सकता है, ड्रग अफ च्वाइस की अगर हम बात करें तो लो परामाइड होता है, इसी में अगर ये दोनों दवाईया बच्चों में नहीं दी जाती है, अगर बच्चों में देनी होगी तो रेसी कैडो ट्री लाता है, जो जी डो अट नाम से रहेगा, और डायरिया के वराइटी में हम क्या दे सकते हैं, तो और हम ऐसी दवाईया दे सकते हैं, क्योंकि डायरिया में बहुत बार देखा गया है कि हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामीन या सेरोटोनीन ये सब का रोल होता है, तो 5-HT3 receptor antagonist भी दे सकते हैं, जिसमें आलोसे डी में, that is irritable bowel syndrome, डी वाले वराइटी में देते हैं, वो है tricyclic antidepressant जो हम देते हैं, जिसके अंदर आता है emitryptiline, nodryptiline, emipramine, besipramine, अब देखिए कि tricyclic antidepressants क्या है, कि ये pain की जो sensation है, उसको कम कर देता है, और ये gut और brain जो होता है, इस पर काम करता है, आपको मालू जो चिरापन आ गया था, जो depressed mood हो गया था, उसको भी ये ease करेगा, और इसका side effect होता है, anti cholinergic side effect होता है, हर सीज जो है dry हो जाता है, आप दिखिएगा कि emitryptiline, that is tryptomer नाम से जो आती है दवा, इसको आप खाएंगे तो मुह भी सुखता है, इसी तरह से आपका पेट में भ जो आप डिश्चार्ज हो रहा है, वो भी धीरे धीरे, ट्रांजिक टाइम बढ़ जाता है, आतो का, जो खाने का, जो movement का, और जो उससे absorption होने लगता है, तो वहां का भी secretions dry होता है, इसी लिए हम tricyclic anti-depressants देते हैं, ताकि जो है, anti cholinergic side effect के चलते जो है, डाइरिया को र microflora आपका कभी ज़्यादा बढ़ जाता है, जो bad bacteria होता है, जो outnumber कर जाता है good bacteria के, और bad bacteria के चलते जो है, आपका ये diarrhea का problem, gas का problem, ये सब बहुत ज़्यादा होता है, bloating, flatulence, diarrhea होता है, अब इस case में जो है, हमको कोई भी antibiotic ऐसा नहीं देना है, जो हम commonly दिया करते हैं, diarrhea में, that is metronidazole, ordidazole, norfloxacin, norfloxacin, ये सब महीं देना है, the ideal drug of choice is rifaximin, rifaximin antibiotic जो है, 550 mg करके, जो है, 14 दिन तक हम लोग देते हैं, अगर ऐसा, अगर suspect होता है कि, जो है, microflora का number काफी outnumber कर गया है, जो good bacteria से, bad bacteria काफी जादा हो गया है, उस conditions में हम लोग ये देते हैं, तो diarrhea को control करता है, अब rifaximin के साथ ये benefit ये है, कि rifaximin जो है, ओरली जो है, हम लेते हैं, तो फिर पेट में जाके, मतलब intestine में ही काम करता है, locally वहीं तक काम करता है, और बैक्टरिया को kill करता है, और ये absorb नहीं होता है, तो अगर ये आतों से, intestine से absorb नहीं होगा, हमारे blood में, तो फिर उसके चलते side effect भी देखने को नहीं मिलेगा, so ideal जो choice होना चाहिए, वो rifaximin आता है, 400 भी आता है, 500 भी आता है, दिन में दो बार करके, 14 दिन तक ये चलता है, तो ये इतनी सारी चीजे हो गई, diarrhea की, तो अगर पेट में दर्द है, तो मैंने बताया कि नेचुरल तरीका, peppermint oil, और साथ में anti-cholinergic, anti-spasmodic दवाईयां, जो मैंने बताया, hyocene, जो कि बसकोपैं, या cyclopam, या drotavaring, ये सब हो गई, और साथ में अगर डगडायरिया हो रहा है, तो इन सब चीजों को आप दीज अब हम आते हैं, कि अगर किसी को, IBS जो हो रहा है, अगर वो D variety के जगा, C variety हो रहा है, IBS constipation हो रहा है, उस conditions में हम क्या देंगे, देखिए, जब भी constipation वाली problem आती है, obviously इस conditions भी, ये भी जो है, डिस्ट्रिशिंग रहेगा, पेशन के लिए, इसी के लिए भी constipation नहीं हो जो है, ये आप यूज कीजिए, और initially फिर हम लोग लेक्जेटिप्स देते हैं, ऐसी चीजें जो पेट को साफ करते हैं, constipation को relief करते, लेक्जेटिप्स या पर्जेटिप्स बोलते हैं उसको, तो उसमें भी हम लोग च्वाइस जो लेते हैं, शुरवात करते हैं, खासकर फॉर्मिंग लेक्जेटिप्स का बहुत सारा होता है, टाइप्स मैंने दिया है, कि आप इसको लेना होगा, बल्क फॉर्मिंग, जिसके अंदर इशव गोल आता है, इशव गोल को पानी के साथ मिला के फिर आप लेंगे, तो ये बल्क जो है, इस टूल का बल्क बढ़ेग जो हाड इस्टूल है, उसके अंदर जो है, जो हम पियेंगे, इसके सिरफ के थुरू, वो उसके अंदर जाएगा और उसको थोड़ा सा जो है, लिक्विफाइब करेगा, और जो है, उसका मुवमिंट थोड़ा बढ़ जाएगा, तो रिलीफ होगा, इसके अंदर कौन करके आता है, और लिक्विड पैराफिन सा आता है, और बहुत कॉमनली जो हम देते हैं, ऑस्मोटिक लैक्जेटिप्स, ऑस्मोटिक परजेटिप्स, इसका बहुत कॉमन एक्जाम्पल है, पेग जो है, पोली इथिलीन ग्लाइकोल और लैक्टुलोज देते हैं, पोली प्रेट के अंदर जाता है उस्मोटिकल एक्टीव है पानी को और वाट कॉंटेंट को और साथ में ज्डु है लेक्टोलाइट को खीचता है वाटर का जो है एमांट बढ़ेगा इस्टूल का जो थीरे थीरे बल्क बढ़ना शुरू होगा इंटेस्टीन स्क्रेच होगा और सबसčाइब फोलिथिलीन ग्लाइक undertit नाम से आता है आप यह सकते हैं अब पोलिथिलीन ग्लाइक जो होता है और लगभग दुनों ठाएक है अधिवर दोनों साल को खिशता है तो उस दूसरा एक प्रॉब्लिम यह होता है कि यह बहुत बार ब्लोटिंग बहुत ज्यादा गैस वैस शरीर में और क्रैंपिंग कर सकता है तो इसलिए जो है देखा जाता है कि पेक जढ़ा यूज करते हैं यहीं पर ईस्मोस्मोटिक परजयति यह peut तो खीचेगा और इसके चलते जो है वाटर एक्राइट बढ़ेंगे और धीरे दिरें इंटेस्टीन की मुवमेंट बढ़ेगी और कॉंस्टिपेशन रिलीफ होगा और साथ में magnesium hydroxide तो जो hydroxide iron जो होता है वो जो है आपके H plus से combine करता है जो acid होता है हुआ इसे अचिप बढ़ेँ करता है तो यह acidity relief में भी काम करेगा और constipation भी relief में काम करेगा अब हमेशा आप ये ध्यान देंगे चाहे आप कोई भी आप ले रहे हैं लैटितिप चाहे वो बल्क फॉर्मिंग इशव गोल ले रहे हैं या श्टूल सॉफमनर ले रहे हैं या उस्मोट क्ले रहे हैं या stimulant positive ले रहे हैं, कुछ भी आप laxatives ले रहे हैं, water का intake बढ़ा के रखिएगा, क्योंकि यह सब क्या करते हैं, पानी को आथ में जब यह जाएंगे, तो ज्यादा से ज्यादा पानी को आपकी आथों से खीचते हैं, और पानी को, salt को, electrolytes को खीचते हैं, और फिर उसका stool का volume पढ़ता है, और intestine, जो है, movement होता है, और वो निकल जाता है, पास करता है, लेकिन इस चकल में कहीं ऐसा नहों कि आपके शरीर की पानी की मातरा कम जाए, और electrolytes की मातरा कम जाए, तो जब भी आप laxatives ले, तो water intake हुआ, थोड़ा बढ़ा करता है, और भी अगर laxatives हैं, तो उ पादी निकलेगा, soid निकलेगा, electrolytes निकलेगा, water का emom जादा निकलेगा, और उसका contraction होगा, और फिर constipation relief होगा, उसके अंदर आप देखेंगे, बहुत commonly जो है, आप देखते होंगे, डुलकुलक्स जो आता है, डुलकुलक्स वो दिया जाता है, या आप देखेंगे, एक बहुत अच्छा काम कर रहा है, जैसा कि मैंने बताया था, कि 5HT3 receptor antagonist अगर हम देते हैं, तो हमारा इस टूल क्या होता है, कि जो पतला हो रहा था, वो स्टॉप होता है, जिसमें allocetron, pamocetron और condensetron आता है, 5HT4 receptor agonist देगे, प्रुकैलोप्राइड, जो की प्रुविक्ट नामशे आता है, प्रुशेंट नामशे आता है, तो आतों की movement, motivity बढ़ेगी, और ये जो है constipation clear करेगा, तो ये प्रुविक्ट दवा जो ही 2 mg करके हम देते हैं, एडल्स में और ओल्डर एज में 1 mg करके तिरमें एक बार देते हैं, तो ये प्रुकैलोप्राइडी बहुत important gain कर रहा है, अब आप देखते हैं कि बहुत सारे newer drugs भी दोनों के case में, diarrhea के case में, constipation के case में भी बहुत सारे आये हैं, पर इतना जादा जरूरत नहीं पड़ता है, अब देखी कि एक और सीज मैंने आपको बताया, कि जैसे कि tricyclic antidepressants का side effect होता है, कि वो diarrhea को रोक के constipation व या आप देखेंगे, paroxetine, fluoxetine, यह सब जो दवाइया है, इनका जो SSRI होता है, इनका side effects, diarrhea होता है, मतलब एक तरह से अगर diarrhea side effect होता है, तो constipation में काम तो कर ही जाएंगे, और साथ में गट ब्रेल पे भी काम करेंगे, ब्रेल में मूड का भी irritation कम होगा, और साथ में आपका मूड धीरे धीरे जो है, happy होना शुरू हो जाएगा, नॉर्मल होना शुरू हो जाएगा, यह सब दवाइयां जो भी है, चाहे वो tricyclic antidepressant हो, या SSRI antidepressant, यह सब काम करने में समय लगता है, कम से कम 3-4 समता time लगे आता है, यही मैं एक और बात बात बोलूँगा, कि जैस ज्या ज्यादा लोग antibiotic खा लेते हैं, छोटी-छोटी चीजों के लिए भी, कि antibiotic के चलते भी आपका पेट में जो है, सारा flora, अच्छा या बुरा, जो भी बैक्टिरिया है, सम नस्ट हो जाता है, तो उस antibiotic के चलते भी आपको डायरिया वाली मिलती है, IBS, हो सकता है, constipation भी जा देंगे, इस conditions में, प्रोबाइओटिक्स लेते हैं, प्रोबाइओटिक्स के अंदर जो है, पैक्टिरिया जो है, लाफिलाइज़ फर्म में, लाइफ फर्म में जो है, वो रहते हैं, और उसका हम लोग बोते हैं कि, 10 से 20 दिनों तक जो है, दिन में दो बार करके आप य दो बीजिये, मिक्स्ट फ्लोरा रहता है, कोई single जो है, पैक्टिरिया नहीं बताया गया है, यही जो है, सबसे आदा काईजर है, लाक्टो बैसिलस, लाक्टो बिफीडो बैसिलस, एंटर औरो कॉकस, साक्रोमाइसी, जो की इस्ट है, तो यह सब का मिक्चर भी आता है, तो तो मिक्चर भी दिया जा सकता है या अकेले भी जो है लेक्टोबैशिनिस का दिया जाता है तो यह भी एक प्रूबन इफेक्ट शोकर अब यहीं पे एक और बात बताओं कि अगर IBS जो है mixed variety है तो उसमें हमको इलाज जो करना है वो देख लेना है कि कौन सा dominant है कि कि देखिए mixed variety होगी तो या तो diarrhea dominant होगा या constipation dominant तो जैसा होगा उसके हिसाब से ही जो है हम लोग इलाज देए तो conclusion यही है कि अगर आपको IBS है इसमें कोई भी परिशानी की बात नहीं है बहुत सारे लोगों को यह होता है किसी को कम किसी को जादा बड़ यह बहुत generally encounter कियाता है बहु ब्रेन से हो रहा है तो माथे को तो आप जो है सांथ करने के लिए कम से कम meditation प्राणयाम यह तो कर सकते हैं गट का motility अच्छा रहे डिस motility ना रहे कम जादा यह शब ना रहे नॉर्मल motility रहे तो उसके लिए आपको exercise करने के लिए बोला जाएगा कुछ food है जो मैंने बताया food map जो है तो वो diet खासकर जो है दूद का item आप एवाइड करें gluten खासकर आटे का item बहुत notorious होता है इसलिए देखिए का आज कर लोग gluten free diet लेते हैं क्योंकि सब लोगों की आतें उतनी जादा tolerant नहीं है बहुत sensitive हो गई है शब की intestines तो gluten free लीजिए गार्लिक्स का यह और जो प्य cabbage cauliflower, stargash यह सब आप नहीं लीजिए तो फिर देखा जाएगा तो मैं यहीं कह रहा हूं कि आपको किस चीज़ से परिशानी होती है वो आपसे जादा बेटर आपके doctor, physiotherapist कोई या जो psychotherapist कोई भी नहीं बता सकते हैं वो आपको पता हो आप बारी बारी से जो है weekly मतलब weekly जो ह और फिर आप note करें, analyze करें कि किस से improvement हो रहा है, किन चीजों से होता है, हलाकि लगभग सब आदमी को पता रहता है कि हम यह खाते हैं तो problem होती है, उन चीजों को आप avoid करें, दूसरा है कि आपके पास medicines तो दिया ही गया है, अगर आपको best medicine की बात किया जाए, diarial variety के लिए तो लोपेरामाइड है, बहुत ही अच्छा काम करता है, side effect बहुत कम है, और अगर आपका जो है constipation वाला variety है, तो lexatives ले सकते हैं, आप lexatives में बहुत सारा options हैं जो मैंने बताया हैं, और tablets जो बहुत अच्छा अच्छा अच्छल काम कर रहा है, procalopride करके, prove it करके यह भी आ ले सकते हैं, probiotics भी आप ले सकते हैं, और डायरिया में अगर आपको लगता है, ज्यादा ब्लोटिंग हो रहा है, तो उसके चलते हैं परिफाक्शिन भी ले सकते हैं, इसके बाद आप साथ में antidepressants, अगर डायरियल वराइटी है, तो tricyclic antidepressants, और अगर आपको लगता है कि यह constipating variety है, तो इस case में SSRI antidepressants अप ले सकते हैं, क्योंकि डायरियल वराइटी वाला cases में हमको डायरिया को रोपना है, तो वहाँ tricyclic लेंगे, क्योंकि tricyclic side effect होता है, anticholinergic side effect, हर चिश को यह dry कर देता है, आप देखेंगे, मुह भी शुख जाता है, तो पेट के अं करने का मूड को भी ठीक रहेगा, क्योंकि obviously किसी के लिए भी यह बहुत जादा, थोड़ा साथ और लोग चिर्शिडा जाते हैं, क्योंकि बार बार अगर कोई काम कर रहे हैं, interruption है, day to day activity में यह problem करने लगता है, travel करने से बसते हैं, तो यह options हैं आपके पास, ऐसा नहीं है, कि आप जो है, मतलब कोई लाइलाज है, आपके पास धेर सारे options है, which options suits best for you, लास्ट में cognitive therapy है, cognitive behavior therapy, psychotherapy यह भी है, आपको उनसे भी सलाह ले सकते हैं, मुझे उम्मीद है यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आप इसे जादा जादा शेयर करें, और अभी तक हमारे च कि अपके हैं, आपके हैं, आपके हैं, आपके हैं, आपके हैं, आपके हैं, तक हैं, आपके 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 हैं